स्विवपुरी अत्यकान्ड किस ने किया गवाणः में घर किस ने जडाए अभी मद्यपरदिस्नागुण में किसे ने किया पूरे देशमें हमाँ जो गठनाई हो अरी सारा तो सन्ट जाती का व्यक्ति कर रहा जो बनदवाधी लोग हैं और ब्रहम्नवाधी होगा अरे इसमें पंड़े जी भी मरें हैं और भी एक दो लोग मरें उनका क्यों नाम ले रहें को यह पता है कि जो लड़ सकता है ना वह बहुज़न समाज का वैक्ती है आप दंगे हैं तो इन लोगों ने वेपन की तरह इस्तेमाल करना हमारे समाज के लोगों को इसलिए य उसका जिम्यदार कौन है शीवपुरी हत्याकाट किस ने किया गवाना में घर किस ने जड़ाए अभी मत्य परदिशनागोर में किस ने किया पूरे देश में हमारे साथ जो गटनाए हो रही हैं सारा तो सण जाती का व्यक्ति कर रहा जो बनवादी लोग हैं जो ब्रहमनव भाईयों की मदद करेंगे उनके साथ खड़े हैं और सिखोंने भी खुल के साथ दिया मुसल्मान भाईयोंगा तो यह जो देखने को मिला समन्व है इससे ब्रहमनवादियों की मनवादियों की खटिया जो ना वो उल्टी हो गई इनको लगा कि यह तो बिलकुल सिस्टम उ परवाए हैं और यह तो इनकी चाल है बहुजन अभी चाल में नहीं आ रहा है सोसल मीडिया मैं तो थैंक्स करूंगा आप लोग जितने भी चैनल है कि आप लोगों की वज़े से एवरनेस आई है नहीं तो जितने भी लोग बैठे हैं अंजना हूं के सब जैसे लोग वहां पूरा इनका फोकस हिंदू मुसलमान पर रहा यह लोग दिल्ली को जलाना चाहते हैं लेकिन अब दिल्ली के लोग इतने समझदार हो गया है कि इन गुजराती गुंडों की बैकावे में नहीं आने वाले यह गोधरानी मनने देंगे इस देश को यह दिल्ली हमेशा से शान रही हैं पहुजनों की मुसलमानों की दिल्ली को जलाने करें लोगान सपना देखा वो कեղिएू कोुर है इसलिए पहुजनों को उकसाने की कोसिस हैं कि के दलीतों को दिखाऊंगे दैटों जोट चाहर हुए हैं लेकिन आप लोग का जो पर रीक्ष 치ट ने वो हमेश तीन चार दिन पहले भी आप लोगों ने देखा, पूरा दिल्ली में एक मैसीज था, कि यहां यह हो गया, वहां वह हो गया, हम लोगों ने पूरी दिल्ली में, अपने यहां पर जो हमारा एरिया लगता है, उसमें हमने खूब पुलिस के साथ रोड मार्च किया, पुलिस को समाज के लोग समझ रहे हैं अब दिक्कत किसका हो रही है दिक्कत सिर्फ ब्राह्मन वादिर बनवादियों को हो रहे है के अपने मनसूबे में काम्याब नहीं हो रहे हैं इनको यह यह हिडन एजेंडा जो था इनका के भई पहले मुसलमानों को टारगेट करो उसके बाद परदानमंत्री कहता है कि हम लोग जोने सोचल मीडिया छोट रहे हैं यह प्रेशर खौफ है आपकी जो सोचल मीडिया है जो यूटूब परदानमंत्री के चैरे पर दिख रहा है यह लोग जवाब देने लाइक नहीं रहें देश में जिस तरह से कई इलाकों में जादर प्रभावित इलाके थे जाफराबाद और हम सिलंपूर जैसे मोजपूर जैसे इलाके इक बात करें वहां पर कुछ ऐसी मिसाले कायम की गई दलितों ने और मुस्लिमों ने मिलकर वहां पर दंगाईयों को खदेर दिया यानि कि उस इलाके में निकुछ ने दिया जबकि इस्तिती यह थी होनी चाहिए थी कि जण्पृति नहीं दी थे खासकर जो पून बहुमत यानि प्रचंड बहुमत के साथ जो आमादी पार्ट तो साइद इस दंगे को कंट्रोल कर लिया जाता और एक सद्भावना रखी जा सकते देखिए आप एक चीज देखो सपस्ट सी बात है साब काशी राम ने भी कहा था एक सापनात है एक नागनात है और इनके संभोग से जो सपोलिया पैदा हुआ दिल्ली में केजरिवाल य यह बहुत जहरीला बनिया है समझने की जूर्थ पड़ेक हमारे भवासाब के खिलाब गांदी था और यह दूसरा है आरक्षन के तो हमें से खिलाब रहा है इन लोगों ने मिलके दिल्ली जड़ाई है अभी आपने देखा इसके पार्षत की चत पर कितनी सारी चीजे मिली और दो मिंटों पलना जाड़ा है कपिल मिसरा को भी लाने वाला यही था जिस आदमी को जेल होनी चे जिस पर फाई होनी चे उसको वाई पलस की स्कूर्टी दे रहे हैं यह सारे के सारे ब्रामन बनिये ठाकूर यह सारे मिले हुए हैं यह जड़ाना चाहते हैं इस देश को एक ही परिवार के लोग हैं केजरी वाल की 38 सिटों वे जो चुना हुआ 38 यह मैच नहीं कर रही काूंटिंग मशीन ने लेकिन ही कोई नहीं बोला के शारे मिले वे हैं आज मोदी मिलता इस से हमिक्षा ही मिलता है और जैसे ही मिलता है दिली जलती है जाफराबाद में इसके सब्सक्राइब सब्सक्राइब इस केजरी वाल नाराम को और आज तक प्रमीशन नहीं दिए उसके खिलाब मुकदमा रोक के बैठा फाइल मेरे जुटा रूप लगा इन्होंने मेरी फाइल रोक के बैठा मेरी सेंक्सिन नहीं दे रहा तो यह सारे का सारे एक ही परिवार के लोग है समझना बहुजे समाज क क्रिम्पतिका नुकसान हुआ है और मुसल्मान भाईयों के घरों को सगुलों को पार्किंगों को टार्गेट करकर के जलाए गया और यह बहार से गुंडेल आए गये हैं यह मनसूबों में फेल हो रहे हैं इनके मनसूबे कामियाब नहीं हो रहें दिल्ली को जलाने के तो यह लोग चाहते थे के दलीत और बहुजन मुसलमानों के किलाव खड़ा हो जाए ताकि इनको बैका के NRC वगरा स्य वगरा लागू करके फिर पहले मुसलमानों को टारगेट करेंगे फिर बहुजनों को टारगेट करेंगे शिक सारे लोग आ जाएंगे में यह हमें वोट हमारी जो बाबसाब अम्बेड करने दिया था उसको खतम करने का बहुत बड़ा सिडिया इंतर है क्योंकि आज एवियम के खिलाब भी पूरे देश में जनाक्रोस है लोग सरकों पर उतरेंगे एवियम के खिलाब भी बहुत सारे संगटन है जो एवियम के खतम करना चाथ सत्व मैंने कल एक पोस्टल देखा निर्भयाकांड में जो इसमें पोस्टल देखा मैं उसमें पे लिक रखा एक कोई पंडित से उसमान क्योंड़ा मैं अब आहिसा नहीं चलेगा ब्राहुन पढ़िया और ठाकुर चे कोई भी हो इंसान अगर वह गलत करेगा तो बाबा साब के समीदान से बचने वाला नहीं हो यह सारी जो सडीयंतर है समीदान में जो मूल भूत अधिकार हमें दिये गए हैं उनको खतम करने का सडीयंतर हैं इस तरह से फासिक डल रही है उसको देखे आप देखे सरकार इनकी सुप्रीम कोर्ट में दलाल बैठें जज़िजमेंट देते हैं जस्टिस होता नहीं है सारी जगें आर्यएसस हाई जैक करका आरेसस ने देश को ना आरेसस चला रहे है देश को पुरा सिस्टम आई जाएग के इस मुद्य को इंटरनेशनल मुद्दा बना दिया आज पूरी दुनिया में इस मोधी सरकार की थूतू हो रही है ये चाहिए कुछ भी करें लेकिन आज ये सरकार फेल हो रही है ये सरकार गिरनी चाहिए और तड़ी पाड अमित्षा का इस्तिफाण चाहिए परदानमंत्री का इस्तिफाण अच्छे जितने भी लोग दंगाई हैं सब के इस्तिफेदें और मैं बहुजन समाज के लीडरों से स्पेसली आवान करता हूँ आपकी मीडिया के मादव से जितने हमारे समाज के लोग संसद में बैठे हो सारे के सारे इस्तिफा देदो बचने वाली तुमारी बेंड बेटियां भी नहीं यह सोच लेड़ा यह हमारी बेंड बेटियां जो विचारे गरीब हो तो मरेंगे मरेंगे तुम्हारी कोठियों में गुस-गुस के दंगाई बैंड बेटियों बलातकार करेंगे तुम्हारे मकानों पे, महलों पे कब्जे करें और तुमों लोगों रोड पे कब्ली आएंगे तुम्हें पता भी नी चलेगा, अज लड़ना पड़ेगा समाज के लिए सब को उतरना पड़ेगा सरकार गिरा दो यह सरकार निकम्मी है जब तक सरकार निकिराओगे यह सोसन चलता रहेगा